नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। जहां एक तरफ उत्तर प्रदेश में BJP में सब कुछ ना ठीक चलने की अटकलों के बीच में आई है एक बड़ी खबर, तो वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कांवड़ लिए गए फैसले का विरोध करते हुए नजर आए हैं JDU के नेता केसी त्यागी। और इसी के साथ आपके लिए बता दें कि बौखलाहट भी सामने आई है आरजेडी के नेता मनोज झा की। पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। जी हां, दरअसल आपके लिए बता दें कि उत्तर प्रदेश के BJP प्रमुख भूपेंद्र चौधरी ने प्रधानमंत्री Narendra Modi के सामने कर दी है अपने इस्तीफे की पेशकश। लोकसभा चुनाव में प्रदेश में BJP के खराब प्रदर्शन की जिम्मेदारी लेते हुए जो है वो भूपेंद्र चौधरी ने प्रधानमंत्री Narendra Modi के सामने ये जो है अपने इस्तीफे की पेशकश की है। और कल ही उपचुनाव से पहले प्रधानमंत्री Narendra Modi से मुलाकात की थी Delhi में भूपेंद्र चौधरी ने, जो कि आधे घंटे तक चली थी। और प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कल और भी नेताओं से अहम बैठक की है। आपके लिए बता दें कि आज जिस तरीके से उत्तर प्रदेश का माहौल चल रहा है, एक तरफ लगातार BJP के नेता जो हैं वो मजबूती से लोकसभा चुनाव की 10 सीटों पर होने वाले चुनावों पर और सीटों को जीतने के लिए लगातार जो है वो कड़ी मेहनत और इसी के साथ बैठकें होती हुई नजर आ रही हैं। तो अब देखना अहम रहेगा कि अगली कड़ी यानी कि जिस तरीके से खबरें उत्तर प्रदेश से आ रही हैं वहां पर किस तरीके से फैसला जो है वो सरकार और इसी के साथ जो है वो संगठन की तरफ से लिया जाएगा। इसी के साथ आपके लिए बता दें कि उत्तर प्रदेश में कांवड़ यात्रा मार्ग पर खाद्य पदार्थों की दुकानों पर लगी नेम प्लेट। जी हां, और अब सिर्फ मुजफ्फरनगर या सहारनपुर ही नहीं बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश में जो है जहां से भी कांवड़ यात्रा निकलेगी, जहां पर भी कांवड़ यात्रा का रूट तय किया गया है और यहां पर खाद्य पदार्थों की जो दुकान है, यहां पर सभी जो शॉपकीपर्स हैं उन्हें नेम प्लेट जो है वो लगानी पड़ेंगी, क्योंकि आज ही उत्तर प्रदेश प्रशासन की तरफ से जो है ये आदेश दे दिया गया है, जिसको लेकर लगातार विपक्षी पार्टियों की बौखलाहट सामने आ रही है। पहले ही इस पूरे मामले को लेकर जो है वो बयानबाजी कर चुके हैं असदुद्दीन ओवैसी से लेकर Congress के नेता, पर इसी बीच जो है वो एनडीए के ही नेता यानी कि केसी त्यागी का भी बयान सामने आया है। और केसी त्यागी JDU के नेता है और केसी त्यागी का कहना है कि बिहार में इससे भी बड़ी कांवड़ यात्रा जो है वो होती है और वहां ऐसा कोई आदेश लागू नहीं है जो किसी चीज पर प्रतिबंध लगाए। प्रधानमंत्री Narendra Modi के सबका साथ सबका विकास का जो नारा है ये उसका उल्लंघन है और ये आदेश बिहार राजस्थान और झारखंड में लागू नहीं है। अच्छा होगा कि इसकी समीक्षा की जाए। इसी के साथ सुनिए और क्या कह रहे हैं केसी त्यागी।
नहीं, इससे बड़ी कांवड़ यात्रा बिहार में निकलती है, वहाँ इस तरह का कोई आदेश नहीं है। और फिर प्रधानमंत्री जी की जो व्याख्या है भारतीय समाज के बारे में, एनडीए के बारे में, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, ये लगाए गए प्रतिबंध इस नियम के विरुद्ध है। बिहार में नहीं है, राजस्थान से कांवड़ गुजरेगी वहाँ से नहीं है। बिहार का जो सबसे स्थापित और झारखंड का मान्यता प्राप्त, जो सबसे ज़्यादा मान्यता प्राप्त धार्मिक स्थल है, वहाँ के लिए नहीं है। इस पर पुनर्विचार हो तो अच्छा है। नहीं, उनसे हमारा कोई वास्ता नहीं है। हम एनडीए को मजबूत और खुशहाल देखना चाहते हैं। Modi जी की जो कीर्ति है वो कम ना हो, ये चाहते हैं। लिहाजा ये नियम वापस होना चाहिए या इस पर समीक्षा होनी चाहिए। ओवैसी जी भारत को उसी नक्शे से देखते हैं जिसमें सद्भावना का विनाश हो और दुर्भावना फैले। हम ओवैसी जी की सब प्रकार की राजनीति के।
देखिए, एक तरफ जो है वो केसी त्यागी का ये बयान सामने आया है, तो वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने भी एक्स पर पोस्ट करते हुए सवाल उठाया है। और मायावती लिखती हैं कि उत्तरा UP और उत्तराखंड सरकार द्वारा कांवड़ मार्ग के व्यापारियों को अपनी अपनी दुकानों पर मालिक व स्टाफ का पूरा नाम प्रमुखता से लिखने पर, मांस की बिक्री पर भी रोक लगाने और चुनाव के देख यानी कि चुनाव को देखते हुए आदेश पूर्णतः असंवैधानिक है। धर्म विशेष के लोगों का इस प्रकार से आर्थिक बायकॉट करने का प्रयास जो है वो अति निंदनीय है। जिस तरीके से मायावती और असदुद्दीन ओवैसी और Congress के नेताओं ने ये तमाम सवाल उठाए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ BJP के नेता जो खुद एक मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं, मोहसिन रजा, उन्होंने भी विपक्षी पार्टी और इस कांवड़ यात्रा को लेकर जो रूट तय किया गया है और जो आदेश दिया गया है शॉपकीपर्स को, चाहे फिर वो उत्तर प्रदेश हो या फिर उत्तराखंड में, इसको लेकर मोहसिन रजा ने भी विपक्षी पार्टियों को जवाब दिया है। सुनिए आखिरकार क्या कह रहे हैं मोहसिन रजा।
देखिए, उत्तर प्रदेश में बहुत बड़े पैमाने पे कावड़ निकलती हैं, कावड़ यात्राएं निकलती हैं और उसके लिए सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद हो, इसको लेकर माननीय मुख्यमंत्री जी हमेशा गंभीर रहे हैं और जैसे जैसे हमारी सुरक्षा एजेंसियों ने फीडबैक देते हैं उनको वैसे वैसे वो कार्रवाई करते जाते हैं। तो इस बार जो एक नया आपने देखा ये आदेश हुआ है कि सभी दुकानदार अपने दुकानों पर अपने प्रोपाइटर और मोबाइल नंबर्स लिखेंगे, प्रोपाइटर के नाम लिखेंगे, जिन रूट से कांवड़ यात्रा गुजरेंगी, क्योंकि बहुत बड़े पैमाने पे लाखों लोग कांवड़ लेकर निकलते हैं और इसकी व्यवस्था हमेशा से आदरणीय Yogi सरकार में बेहतर से बेहतर की गई है। पिछले सात वर्षों में यह आठवां वर्ष है जब से हम देख रहे हैं सरकार में, आदरणीय Yogi सरकार में, तो बेहतर व्यवस्था देने का काम करते हैं, क्योंकि पहले भी और भी जो कार्यक्रम होते हैं, चाहे अभी मुहर्रम का कार्यक्रम भी हुआ, बहुत ही अच्छे से संपन्न हुआ, पूरे प्रदेश में कहीं कोई अप्रिय घटना नहीं हुई और सौहार्द के साथ हुआ। तो इसको भी सौहार्द के साथ में हो, अच्छे से हो, सुरक्षा की दृष्टि से और आस्था की दृष्टि से किसी को कोई परेशानी ना हो और सभी लोग, किसी को अपनी पहचान छुपाने की जरूरत नहीं है। सरकार सुरक्षा भी दे रही है, व्यवस्था भी दे रही है, तो इसलिए ये भी एक आ, कहना चाहिए सौहार्द का भी संदेश है कि आप अगर बढ़ चढ़कर उनको पानी पिलाते हैं, उन पर फूलों की वर्षा करते हैं, जिस तरह से तमाम इस तरह के आपको वीडियोस भी आते हैं, तो ये अच्छी चीज है, अच्छी पहल है, इसका स्वागत करना चाहिए। विपक्ष दरअसल इसके पीछे विपक्ष का जो मामला है वो ये है कि उन्होंने जैसे जन्माष्टमी को लेकर बंद कर दिया था, जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी यहां पर, उन्होंने जन्माष्टमी बंद कर दी थी, कहीं थानों में नहीं होती थी और जन्माष्टमी बहुत धूम से मनाई जाती है। उसी को लेकर ये विरोध एक्चुअल में कावड़ यात्रा का है। ये विरोध खाली इस बात का नहीं है, ये राजनीति इस पर नहीं हो रही है कि असदुद्दीन ओवैसी क्या कह रहे हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष समाजवादी पार्टी के क्या कह रहे हैं। ये सारा विरोध जो है वो कावड़ यात्रा का विरोध है। ये जो एक मैसेज आप निकल रहा है कि साहब ये गलत है और ये नहीं होना चाहिए था, तो जैसे जैसे समय समय पर एजेंसियां हमको अवगत कराती हैं, यही पश्चिम UP है, आपको याद होगा कि समाजवादी पार्टी की सरकार के दौरान यहां पर अवैध धर्मांतरण के बड़े मामले आए हुए थे। आदरणीय Yogi सरकार ने जब जांच कराई, एजेंसियों ने रिपोर्ट दी, उस पर भी कार्रवाई की गई, बहुत से लोगों को जेल भेजा गया, उन पर कानूनी कार्रवाइयां हुई। क्यों हुई? क्योंकि ये काम हो रहे थे, संरक्षण पाते थे वो लोग पिछली सरकारों का। विपक्ष की जब सरकारें थीं, समाजवादी पार्टी की हो या और सरकारें थीं, उन्होंने इनको संरक्षण दिया था। तो ये विरोध जो है ये कावड़ यात्रा का विरोध है और हमने एक काम जो आदरणीय Yogi सरकार ने किया है वो सबके सुरक्षा की दृष्टि से, आस्था की दृष्टि से और एक अच्छे माहौल में कावड़ यात्रा संपन्न हो।
देखिए, मोहसिन रजा ने सीधे तौर पर कहा है कि जिस तरीके से विपक्षी पार्टियां आज कांवड़ यात्रा को लेकर जिस तरीके से सवाल उठा रही हैं, अगर नेम प्लेट्स लगाई जा रही हैं तो इसमें कुछ गलत नहीं है और सरकार का ये फैसला सही है। और इसी के साथ मोहसिन रजा का कहना है कि पहले इन्होंने जन्माष्टमी को लेकर इस तरीके से सवाल उठाए थे और आज सिर्फ और सिर्फ इन लोगों का विरोध कोई नेम प्लेट को लेकर नहीं है, बल्कि विपक्षी पार्टियां आज सिर्फ और सिर्फ कांवड़ यात्रा का विरोध कर रही है और इन लोगों का विरोध जो है वो सीधा दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से आज ये लोग कांवड़ यात्रा पे इस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं और इसका विरोध जता रहे हैं। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।